वीवर्ज स्वागत है आपका मेरी चैनल चक्षिक पटल पर छट पर्व, छैइट, शस्ति पूजा, कार्तिक शुकल के शस्ति को मनाया जाने वाला एक हिंदू पर्व है, सूरियो पासना का यहान पमलोग पर्व, मुख्य रूप से बिहार, जारखन, पस्चिम बंगाल, यह पर्व मैथिल, मगद और भोजपुरी लोगों का सबसे बड़ा पर्व है, यह उनकी संस्कृति है, चट पर्व विहार में बहुत ही धुनधाम से मनाया जाता है, यह एक मात्र पुरिभारत का ऐसा पर्व है, जो वैदिकाल से चला आ रहा है, और यह विहार की संस्कृ की बन चुका है, यह पर्व विहार की वैदिकारे संस्कृति की छोटी सी जलत दिखाता है, यह पर्व मुख्य रूप से रिशियो द्वारा लिखी गई रिगवेद में, सूरी पूजन, उशा पूजन और आर्य परंपरा के नुसार विहार में मनाया जाता है, आप तो यह पर्व होता है, लोग नौकरी कर रहें, बाहर लोग चुटियां लेकर, अपना नुकसान सहे कर, इस्टुडेंट्स जो बाहर रहें, वो तक घर जाते हैं, और घर में काफी अच्छा महल रहता है, आध्यातनिक वाता वरड रहता है, बिहार में इन दों दोरा मनाये जा वो भी मनाने लगे हैं, धीरे-धीरे अपर वो प्रवासी भारतियों के साथ साथ पूरे विश्व में प्रचलित हो गया है, चट पूजा, सूर्य, प्रकृति, जल, वाई और उनकी बहें चटी मईया को समर पीजे, ताकि उन्हें प्रथवी पर जीवन की देवताओं को ब हाल करने के लिए धन्यवाद चटी मईया, जिसे मिथिला में रन्बे माई कहा जाता है, बोजपूरी में इनको सबिता माई कहा जाता है, बंगाली में रन्बे ठाकुर बुलाया जाता है, मा पार्वती का छटा रूप भगवान सूरी की बहन चटी मईया, को त्योहार की द इधिला की शुद्ध पारंपरिक संस्कृती को दर्शाने के लिए बिना सिलाई के शुद्ध सूती दोती पहनती है, तिवहार के अनुष्ठान भी काफी कठिन है और चार दिनों की अवधि में मनाये जाते हैं, यह काफी संकल्प के साथ, काफी तपस्या के साथ यह तिव पार मनाये जाता है, इसमें पवित रिस्नान, उपवास और पीने के पानी से दूर रहना, लंबे समय तक पानी में खड़ा रहना, और प्रसाद, प्रार्थना प्रसाद और अर्थे देना भी सामिल है, परवातिन नामक मुख्य उपासक संस्कृत पार्ब से जिसका मतलब आउसर या तेवहार है, आम तोर पर महिलाएं ही होती है, उन्हें ही परवातिन कहा जाता है, हालिक की बड़ी संख्या में पुरुशी से उत्सो का पालन करते हैं, क्योंकि छट लिंग विशिच तेवहार नहीं है, पुरुश इसमें पुरा सहियो करते हैं, सर पर डलवा मे पूरा तरह तरह के फल, चड़ानी के सामान लेकर नदी के किनारे जाते हैं, छट महापर्व के ब्रत को इस्तरी पुरुश बुढ़े जवान सभी लोग करते हैं, कुछ भक्त नदी के किनारों के लिए सिर्क के रूप में एक प्रोस्टिशन मार्च भी करते हैं, पर्याव जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें, और वीडियो को अंधे तक जरूर देएं, छट पूजा चार देसी उत्सो है, इसकी शुरुआत कारतिक शुक्ली जदूर्थी को तथा समाप्ति कारतिक शुक्ली सब्तमी को होती है, इस दोरान ब्रत धारी कारतिक शुक्ली चतूर्थी सो होता है, सबसे पहले घर की सफाई कर उसे पवित्र किया जाता है, उसकी बाद ब्रती अपने नजदीक में स्थीर गंगा नदी, गंगा की सहायक नदी या तालाब में जाकर असनान करते हैं, ब्रती इस दिन नाखुन वगर को अच्छी तरह काट कर स्वक्ष जल से अच्छी तरह बालों को धो कर इसनान करते हैं, लोड़ते समय वे अपने साथ गंगा जल लेकर आते हैं, जिसका उपयूग खाना बनाने में करते हैं, वे अपने घर के आसपास को सापसुत्रा करते हैं, ब्रत करने वाले इस दिन सिर्फ एक बार खा खाते हैं, खाने में ब्रती, कद्दू की सबजी, मूंग, चना, चाल दाल का उपयोग करते हैं, तली हुई पूरियां पराठे आधी बर्जित हैं, या खाना कांसे या मिट्टी की बरतन में पकाया जाता है, खाना पकाने के लिए आम की लकडी और मिट्टी की चूले का इ खाना खाते हैं, उसके बाद ही परिवार के अनसद से खाना खाते हैं, खरना और लोहंडा, चट पर्व का दूसरा दिन से खरना या लोहंडा के नाम से जानते हैं, चैत्रिया कार्तिक महेने की पंचमी को मनाया जाता है, इस दिन ब्रती पूरे दिन उपवास रखते हैं, इस दिन ब्रती अनतो दूर की बात है सुर्यास से पहले पानी की एक बून तक नहीं लेते शाम को चाल, गुड़ा और गन्य के रस्त का प्रयोग कर खीर बनाते है खाना बनाने में नमक चीनी का प्रयोग बिल्कुल वर्जित है इन दो चीजों को पुना सूरी दियों को नवेत दे कर उसी घर में एकांत करते हैं अर्थात एकांत रहकर उसी ग्रहर करते हैं परिवार के सभी सदस उसमें घर से बाहर चले जाते हैं कि कोई शोर नहों एकांसे खातेस में ब्रती हेतु किसी तरह की आवाज सुनना वर्जित है पुनाह ब्रती खाकर अपने सभी परवार जनों मित्रों रिस्तेदारों को वही खीर रोटी का प्रसाथ खिलाते हैं इससे संपुड प्रक्रिया को खरना कहते हैं चावल का पिठा वगी लगी रोटी भी प्रसाथ के रोप में दिद्रित के जाती है इसके बाद अगले 36 घंटों के लिए ब्रती नेजला ब्रत रखते हैं मध्यरातिकों ब्रती छट पूजा के लिए विशेश्वरतार ठिकवा बनाती है संध्या अर्ध कैसे देते हैं छट पर्व का तीसरा दिन जिसे संध्या अर्ध के नाम से जाना जाता है चैत्र या कार्तिक चुकलिश अष्टि को बनाया जाता है पूरे दिन सभी लोग मिलकर पूजा की तेयारिया करते हैं छट पूजा के लिए विशेश्वरतार ठेक पूजा के प्रसाथ फल डाल कर देवकारी में रख दिया जाता है वहाँ पूजा अर्जना के बार शाम को एक सूप में नारियल पांच प्रकार के फल और पूजा का अन्य सामान लेकर दवरा में रख कर घर का पुरुश अपने हाथों से उठा कर चट घाट पर ले जाता ह या अबवित्र नहो इसलिए इसे सर के उपर की तरफ रखते हैं छट घाट की तरफ जाते हुए रास्ते में प्राया हमेलाएं छट का गीत का आते हुए जाते हैं नदी या तालाप के किनारे जाकर में लाएं घर के किसी सब्द से द्वारा बनाए गए चबुत्रे पर कि पूजा का सारा सामान लेकर घुटने भर पानी में जाकर खड़े हो जाते हैं और डूपते हुए सूरदेव को अर्द देकर पांच पार पर इक्रमा करते हैं सामग्रियों में ब्रतियों द्वारा स्वा निर्मित गेहु के आटे से निर्मित ठिकवा समिलित होते हैं या ही नएक अंद, मूल, फल, सबजी, मसाले, अनादी, अथा, गन्ना, ओल, हल्दी, नार्य, नीबू, बड़ा, पके, केले, आदे, चढ़ाये जाते हैं, ये सबी वसमें साबुत, बिना कटे, फूटे, धार्पित होते हैं, इसके तरिक दीव जलाने हैं, नई दीपक, नई बत काला मटर से छोटा दाना है, जो टोकरे में तो लाए जाते हैं, परसान धे, अर्देव में सूरज भगवान को अरपित नहीं किया जाते हैं, इहीं टोकरे में कल सुबह उगते सूरज को अरपढ़ करने ही तो सुरक्षित रखा जाता है, बहुत सारे लोग घाट पर राद भठेरते हैं, वहीं कुछ लोग छटका कीट काते हुए, सारा समान लेकर घर आ जाते हैं और उसे देवगरी में रख देते हैं, उशा अर्ध है, चोथे दिन कार्तिक शुक्ल सब्तमी की सुबह उदेवान सूरी को अरध दिया जाता है, सूरी उद से पहले ही ब्रती लोग को बुला लेते हैं इस पूजा में शामिल होने के लिए, संद्या अर्ध में आर्भित पकवानों को नए पकवान से प्रतिस्था प्त कर दिया जाता है, पारंद कंद मूर्फल वही रहते हैं, सभी नियम विधान सांध्य अर्ध की तरह होते हैं सै, परती लोग इस समय पूरपकी और मुखकर पानी में खड़े होते हैं वह सूरी उपासना करते हैं पूजा अर्चना समाप्तो प्रांत घाट का पूजर होता है वहाँ उपस्तित लोगों में प्रिसाद बित्रड करके ब्रती घर आ जाते हैं और घर पर भी अपने परिवारादी को प्रशाद बित्रित करते हैं ब्रती घर वापस आकर गाओं के पीपल के पेड़ जिसको ब्रह्म हवावा कहते हैं वहाँ जाकर पूजा करते हैं पूजा के परशाद ब्रती कच्चे दूद का सर्वत पी कर तथा थोड़ा सा प्रशाद खा कर ब्रत पूड करते हैं, जिसे पारना या परना कहते हैं, ब्रती लोग खरना दिन से आज तक निर्जला उपवासो प्रांद, आज सुबह ही नमा क्युक्त भोजन करते हैं, छट करने वाले महिलाएं, परवैतिन कहलाती हैं, चार दिनों के इस ब्रत में लगतार पूज करना रहता है, शरीर की सुद्धी होती है, स्वास्त के लिए अच्छा हो जाता है, भोजन के साथ सुखत सेया का त्याग भी किया जाता है, परव के लिए बनाए गए कमरे में ब्रत फर्ष पर एक कंबल या चादर के साहरे ही रात बिदाती हैं, इस उत्सों में शामिल होने वाले लोग नए कपड़े पहनते हैं, जिन में किसी प्रकार के सिलाई नहीं की गई होती है, ब्रती को तो ऐसे कपड़े पहनना अनिवारी होता है, अलग ये आज अजनिक्ता के द होता है जब तक कि अगली पेढ़े की की और बिवाहित महिला के लिए तैयार ना होुझा यह बिरासत में दिया जाता है, घर में किसी की मृत्त हो जाने पर यह अपर नहीं मनाय जाता है। मम पूरी निष्टा से मन अंगशित कारे को करने में सपल होते हैं। चट पर मोलता सूरी की आराधना का परभय जिसे हिंदु धर्में विशे सिस्थान राप्त है। हिंदु धर्म के देताओं में सूरी ही ऐसे देता हैं जिने मूर्त रूप में देखा जा सकता है। सूरी की शक्तियों का मुख्यशोत उनकी पत्नी उशा और प्रत्युशा है। चट में सूरी के साथ दोनों शक्तियों की सईयों ताराधना होती है। प्राता काल में सूरी की पहली किरण और सायंकाल में सूरी की अंतिम किरण, पहली किरण, उशा, दूसरी किरण, प्रत्ति उशा को अर्धे देचार नमन किया जागा। आरत में सूरी उपाशना रिकवेद काल से होती चली आ रही है। सूर्य और इसकी उपासना के चर्चा विश्णु पुरान भगवत, पुराम प्रम्भ बैवर्त, पुरान आदि में विस्तार रोप से की गई है। मद्यकाल तक छट सूर्य उपासना के विवस्तित पर्व के रूप में प्रतिष्टित हुआ, जो आज तक चला आ रहा है। निरुक्त के रचईता यासकने ड्यू स्थानी देवताओं में सूरी को सरप्थम स्थान पर रखा है। सूरी के किड़ों में कई रोगों को निष्ट करने की छमता पाई गई। रिश्य उमुनियों ने अपने अनसंधान की करम में किसी खास दिन इसका विशेश प्रभाव पाया। संभोता यही छटपर के उद्धों के बेला हो रही होगी। भगवान कृष्ण के पौत्र शाम को रोग हो गया था। इस रोग से मुक्ति पाने के लिए विशेश सूर्य उपासना के कारण ही शाम को इस रोग से मुक्ति मिली। जिसके लिए शाक्यदीप से प्रामुनों को बुलाया गया था। की परंपरा और उसके महतु का प्रदिपादन करने वाली बहुत सारी अंगीनत अने पौराडिक और लोग कथाएं प्रिशली थे। एक मानिता के अंसार लंका विजय के बाद रामराज की स्थापना के दिन कार्तिक शोगल शर्ज्टी को भगवान राम और माता सीता ने उपवास किया था। और सूरी देव की आराधना के थी। सब्तमी को सुर्योदे के समय पुना हनुष्ठान कर सूरी देव से आशिरबाद प्राप्त किया था। महा भारत में छटपर की सुरुवात सूरी पूत्र करड ने सूरी देव की पूजा से सुरुकी। कड़ भगवान सूरी के परमभक्त थे, तो अप्रते दिन घंटों कमर तक पानी में खड़े होकर सूरी देव को अर्दे देते थे, सूरी देव की के पास से ही वे महान युद्धा बने थे, आज भी छट में अर्देदान की यही पद्धती प्रचली थे, कुछ कताओं में पांडों की पत्नी द्रोपदी द्वारा सूरी की पूजा करने का उलेख है, और महाभारत में बिजय का कारण भी सूरी की पूजा ही माने गई, अपने परिजनों के उत्तुम स्वास्त की कामना और लंबी उम्र के लिए नेमित पूजा द्रोपदी किया करती थी, एक अथा के नुसार राजा प्रिवद की कोई संतान नहीं थी, तब महार्शी कस्यब ने पुत्रेश्ठी एक कराकर उनकी पत्नी मालिनी को यग्या पुत्रेश्ठी के लिए बनाई गई खेर दी, इसके प्रभाव से उन्हें पुत्र हुआ, परंद हुआ, मृत्र पहदा हुआ, प्रीवद पुत्र को लेकर श्मसान गये, और पुत्र वियोग दे तान त्यागने लगे, उसी वक्त ब्रह्मा जी की मानस कन्या देव से ना प्रकट हुई, और कहा कि श्रिश्ठी की मूल प्रवरिती के छटे अंस से पन होने के कारण, मैं सस्थी कहलाती हूँ, हे राजन, आप मेरी पुजा करें, तथा लोगों को भी मेरी पुजा के लिए प्रेवित करें, राजा ने पुत्र इच्छा से देवी सस्थी का ब्रत क और उन्हें पुत्र रत की प्राप्ति हुई, और यही पुजा कार्तिक शोक्ल शर्ष्ठी कोुई, छट पुजा का सबसे महतपूर पक्ष, इसकी स्रादगी, पवित्रता और लोग पक्ष है, भक्ति और आध्धात्म से परपूर इस पर्व में पांस नेर्मित सूप, टो जन सामाने द्वारा अपने रीद्रिवाजों के रंगों में गवी कई उपासना पद्रती है, इसके केंद्र में वेद पुरान जैसे धर्म ग्रंत ना होकर, आम जन जीवन, किसान, ग्रामिल्ड जीवन है, इस प्रत के लिए न तो विशेष धन की आवशकता है, न पुरोह जित्याना गुरू के अभ्याथना की, जरूरत पड़ती है तो पासपड़ोस के सहियोग की, जो अपनी सेवा के लिए सहरश और क्तकेता पोरोग प्रस्तुत रहता है, इस उत्सों के लिए जनता स्वयम अपने साम होई का भियान संगर्थित करती है, नगरों की साप गाटों को सजाना सहिस्ता से देखा जा सकता है, इस उत्सों में खरना के उत्सों से लेकर अर्धेदान तक समाज की अनिवारे उपस्ति दीवनी रहती है, यह सामाने और गरीब जनता के अपने दैनिक जीवन की मुश्किलों को भुला कर सेवा भाव और भक्ति भाव सीग अस्था के लोग पर्व छट सुधालूं को प्रकृतिया और संस्कृति को संरक्षित करने की अनूठी सीख देता है, सुरियो पासना के इस लोग पर्व का आयोजन योग मुक्ति संतान प्राप्ति सुख सौभागय की कामना से किया जाता है, लेकिन इसकी परंपराओं में प्रकृति के पंचतत्तों और पर्यावरण को सहेचने की गहरी ललक है, हमारी सनातन भारती संस्कृति के पर्तिवहारों की बहुरंगी परंपराएं बहुत ही आकरशक हैं, और उतनी ही तारतक और विज्ञान सम्मत भी हैं, इनकी माध्यम से हमें अपनी सब्वेता और संस स्रधालों को आम जन्मानस को प्रकृतियों को संड़क्षित करने की अनुठी सीख देता है, दिपावली के च्छा माबाद कार्ति, महिने के शुक्लपक्ष की शस्तितिती से सुरू होने वाले सुर्य उपासना के चार दिवसी लोगपर्व का आयजन, सुर्य उपासना के लोगपर्व छट काय जन्यों तो रोग मुक्ति संतान प्राप्ति सुक्स वभागे की कामना से किया जाता है, लेकिन इसकी परंपराओं में प्रकृतिके पंच्टतो पर्यावर्ण को सहेजने की गहरी ललक है, हमारी सनातन, संस्कृति, पर्वतिवहारों की बहुरंगी प पाकर्शक और सम्मोहक हैं, उतनी ही तारकिक और विज्ञान सम्मत भी, इनके माध्यम से हमें अपनी सभिता और संस्कृति को और करीब से जानने का मौका मिलता है, ऐसा ही लोगपर्व है छट जो रिक बेद काल से चला आ रहा है, हमारे बेदों पिराणों में छट पर्व कि अच्छा दिन बाद कार्थिक महीने के शुक्लपक्ष की शर्ष्चिकिती से सुरू होने वाले सुरियोपासना के इस चार दीसी लोगपर्व का आयोजन, यू तो रोगमुक्ती संतान प्राप्ती सुक्सव भागी की कामना से किया जाता है, लेकिन प्रकृत की कोक्से उ अद्भूत है, लोग उदै होते ही सुरी की आराधना करते हैं, ब्रती जिन्हें पर वतिन कहा जाता है, लेकिन छट पर पर डूपते और रुपते दोनों सुरी को अर्ध देते हैं, और चार दिन तक पुझा करते हैं, छतिस घंटे निराजल ब्रत रहते हैं, इसमें भी प अर्ध बिधान अतित के सम्मान और भवश्य के स्वागत का संदेश देता है, इस लोग पर में भगवान सूरे नारायन उनकी बहन सस्टी को छटी मैया के रुप में भावना पूर्णमन किया जाता है, पाउराडिक मानेता के अनुसार माप्रकृत के छटे यां सेउत्पन शक्ती सस्टी सर्वस्वेष्ट मात्री शक्ती के रुप में विक्यात हुई है, माना जाता है कि छटपर मनाने की शुरुआत महा भारतकाल में कड़ने की थी, कड़ भगवान सूरे का परमभक था, वह प्रति दिन घंडों तक कमर में, कमर तक पानी में खड़े हुकर सूर को अर्दे देते थे, सूरी की क्रिपासे वह महान युद्धा बने थे, आज भी छटपर्व के दवरान सूरी को अर्दे दान की वही कड़ प्रतित प्रधती प्रचली थे, अने को अन्य पवराडिक बिवरण भी इस पुरा युगीन लोग परवर सूर्य पासना के महत को बताते हैं, हमारी पवराडिक ग्रंथों में नदियों, ब्रिक्षों, परवतों आदिका मानवी करण करते हुए उनने जीवन की प्रतिष्ठा की गई है, नदियों को माता कहने से लेकर पेड़ और पहाड का पूजन करने की भारती परमपराओं को पूरवा ग्रह बस कोई अंधर विश्वास भले कहे, लेकिन ये परमपराएं हमारी संस्कृत के प्रकृति प्रेम के ही सूचक है, छट पूजा मुलता है, प्रकृति पूजा है, सनातन काल से मनाया जाने वाला यह लोगपर्व में परयावरण को बचाने और उसका सम्मान करने के सीख देता है, इ आश निर्मित सूप टोकरी गन्ना, सिंहार अकेला संत्रा से भल्दी अद्रक जैसे फल्वा कंद तथा मिटी के चूले पर गन्ने के रस गुड़ चावल गेहूं से अतंत शुदता से निर्मित प्रसाद, और छटी मया के सू मधुर लोग गीतों के मध्य उधी मान ही नही अस्ता चलगा में सूरी को अर्द देने वाला यह पर भारत की लोग जीवन की सोंधी सुगंद भीखिरता है, जन सामाने द्वारा अपने रीत रिवाजों के रंगों में गढ़ी गई सरल से है जो बासना पध्यती इसकी खासित है और इसके केंद्र में है भारत का ग्रामि लाग कर देश विदेश में तेजी से लोगप्री हो रहा है, छट पूजा का यह सबसे महत पोड़ वक्षक इसकी सरलता सादगी शुधता पवित्रता शत प्रतिसत परियावर्ण तेहित ऐसी होना है, छट पूजा पर गाय की गोपर से पूजा स्थल को लीप कर शुद किय जाता है, पूजा खाटों की मरमत और सफाई का काम तो दिपाली खत्म होते ही सुरूफ हो जाता है, स्वयमसेवी संस्ताय राजप्रशासन इस काम में युगदान देते हैं, छट के लिए सफाई के लिए पवित्रता का होना बहुत आवश्यक है, इसलिए धुले घरागन फिर सिद हो जाते हैं, छट की सफाई का ध्यान रखा जाता है, क्योंकि छट में चढ़ाये जाने वाले पुसाद को ठिकवा के लिए गेहुद होकर वहीं सुखाया जाता है, ठिकवा बनाने के लिए बजार से खरीदा आटा इस्तेमाल नहीं होता, दुले गेहुद को मिट्टी के चूले का बंदुवस्त किया जाता है, जिसमें आम की सूखी लकडियां जलाकर पूजा के लिए मिट्टी के खास बरतुरों में प्रसाद बनाने की परंपरा है, सफाई वर शुदता में कोई त्रुटी नहों ब्रतीस का पूरा ध्यान रखते हैं, सारे सात्व पपवान शुद्देशी घी में तियार किया जाते हैं, ठिकवा में आटे और गुड का इस्तेमाल होता है, वहीं कसार में चावल और गुड का, इस दोरान अगर प्रसाद में किसी ने चीक मार दे तो वह शुद्द माना जाता है, कोरोना काल में हम सभी ने देखा जो हमने आज सीखा है, वह चट में सनातन काल से चला आ रहा है, पूजा की सामगरियों को ले जाने के लिए बांस से बने दवरा या सूप का इस्तेमाल होता है, वह भी परंपरागत तरीके से बनाए होते हैं, इन में कहीं भी प्लास्टिक का इस्तमाल नहीं होता, इन तमाम प कोई बनावटी वस्तु ना कोई बर्बादी, इस तरह ये लोग पर उसे ही मायमने में पर्यावर्ड का सच्चा हितैशी है, प्रकृति के साथ छेड़ छाड रोकने, जलवाई को प्रदूशन मुक्त रखने, अगर ऐसे लोका नुष्ठानों की सामर्थ समझ ली जाया, त कीते दिनों में जलवाई सम्मेलन के मंस से हमारे प्रदान मंत्री ने भी विश्व समधाय से यहां पेल की थी, आज के दोर में जब लगतार कटे पेड़ों के कारण विश्व का तापमान बढ़ता जा रहा है, तेजी से पिगलते गले सेरों के कारण धरती पर संकट इस संदेश की प्रासंगिकता वा महत्ता और भी बढ़ जाती है, घाटों पर मनने वाले छट ब्रत को सहिजने के लिए एक मार में सीख भी बार बार दी जाती है, यह लोग पर वो सामाजे केकता का भी अद्भु संदेश देता है, सुर्देव को बांस में बने जिस सूप पर डालाब में प्रिसादर पित की अज़त है, वास समाज की सरवाधिक पिछडी जाती के लोग बनाते हैं, तता छट गाट अर्थात, नदियों, तालाबों, सरोरों पर सूरी को अर्द देने के लिए सभी जाती के लोग आपसी भीद भाव मिटा कर एक समान शुधा और रास्ता से एकत्र होते हैं, इस पर में वास के सूप, डलिया, मिटी के चूले, मिटी का दिया, ढखना, अगरवत्ती, सहित, अन्यसामगरी का बहुत महत्त होता है, छटके मौके पर इनको तूरी उत्यों को बड़े पैमाने पर पढ़ावा मिलता है, छटके लोग वीदों के छटा भी कम निराली नहीं, धोन, लै, बोल, आज सभी मायनों में इनमें एक अनूठा वैसिस्ट होता है, पर उपर नहीं प्रकृति की प्रतिश्चा भी इनमें प्रस्ट्रूप से देखी जा सकती है, काच ही के बास के भहंगिया, मर्बो जे सुगुवा धनुस्ते, कि प्रतना की घाट पर इतने सुंदर सुंदर चट के गीत हैं, जो प्रकृतिक तत्तों को पकड़कर बड़ा सुंदर और संदेश प्रद अर्थ विधान गढ़ा गया है, दिपाली बीत्ते ही बिहार के गाउं घरों में चट के गीत बजने लगते हैं, गुजने लगते हैं, इन लोगीतों में प्रकृति संदरक्षण ही नहीं, अब नारी ससकती करणों सामाजिक जागरुकता के संदेश भी दी जाते हैं, रुनुग जुनुग की बेटी मांगीला, मांगीला पठत, पंडित, दवाद, जैसे लोगीत सुसुक्षित समाज में बेटियों की महत्ताम सिक्षा परबल देते हैं, लोगपर्व का यहान उठा विज्ञान, सुरिश रस्ती के अर्देदान में आध्यानिक्ता के साथ, आध्यात्मिक्ता के साथ, वैग्यानिक्ता का भी गहन रहसे हैं, चटपर पर एक विशेश खगोली परिवर्तन होता है, हमारे वैदिक काली रिशियो मुनियों ने अपने अनसंधानों में पाया था कि किसी विशेश दिवस पर सुरिकी किर्णों की रोग को नश्ट करने की छमता विशेश रूप से बढ़ जाती है, इस माने ताकि पोष्टी के लिए किये गए वैग्यानिक्ता के विश्लेशन में पाया गया कि छ सुरियोदर और सुरियास के समय इन किर्णों की सखंता बढ़ जाती है, इस दिन कमर तक जल में खड़े होकर सुरिको जल देने से सुरिकी इन्हानिकार किर्णों के प्रवाव से रक्षा होती है, यूँ भी हमारे आयरवेद में जलसी कित्सा में कटिस्टान को विशेश न है तो दिया गया है, भारती शरीर विज्ञानियों के नुसार इससे कई रोगों का निवारण होता है, और रोगों के प्रतिरोग छप्ता बढ़ती है, रिशी कहते हैं कि सुरिय शष्टी के दिन गायत्री मंत्रिय जब के साथ सुरिध्यान करने से आंत्रिक चीतना भी जोर परिस्कृत हो जाती है, आप सभी को सुरिय शष्टी की हारदिक्षूप कामनाय छटपर्व, आप सभी के लिए मंगल में हूँ, छटपर्व चार दिनों का है, भाई तूझ के तीसरे दिन से यह शुरू होता है, पहले दिन सेंधा नमक और खी से बना हुआ, अर्वा साथ बजे से खीर बना कर पूझा करने के उपरान प्रसाद ग्रहड करते हैं, जिसे खर ना कहते हैं, तीसरे दिन डूबते हुए सूरि को अर्धि यानी दूधर पड़ करते हैं, अंतिम दिन उगते हुए सूरि को अर्धि चढ़ाते हैं, पूझा में पवित्रता का विश साथ दिया जाता है मुलता सूरी श ही बरत होने के कारण से ऍशप्भ बरत कहा गया करर्फ सब्सक्राइद पहली बार लगवे काल वर्ष में दूस्री कार्थिक बरकारफ उद्न में के लिए यह परुप मनाया जाता है इस्त्री और पुरुष समान रूप से इस परुपो मनाते हैं छट ब्रद में के संबंद में विविन प्रकार की लोग कथाएं भी प्रचलित हैं उनमें से एक कथा इस प्रकार है जब पांड़ो अपना सारा राजपाट जुवे में हार ग पराके नुसार सूरी देव और छटी मया का संबंद भाई बहन से है लोग मात्र का शष्टी की पहली पूजा सूरी नहीं की थी छट पर्व को बैग्यानिक द्रिष्टी कोड से देखा जाए तो छटी ती थी यानि शष्टी को एक विशीस खगोली परिवर्तन होता है इस समय सूरी की परावैगनी केड़ने पृत्वी की सतह पर सामाने से अथिक मात्रा में इकत्र हो जाती है इस कारण इसके संभावे को प्रभाओं से मानों की अथा संभव रक्षा करने की सामर्थ है मिलती है पर वो को मनाने से सूरी प्रकाश प्रावैगनी के परावैगनी के हानिकारक प्रभाओं से जियों की रक्षा सम्भ हो है वैसे भी अल्डरा वायलेट केड़ने आज मानो जिवन को पशुपक्षियों को नुकसान पहुचा रही है पृत्वी के जियों को इससे बड़ा ही लाव होता है सूरी के प्रकास के साथ उसकी प्रवैगनी केड़ने भी चंद्रमा और प्रत्वी पर आती है सूरी का प्रकास जब प्रत्वी पर पहुचता है तो पहले वाय मंडल को मिलता है वाय मंडल में प्रवेश करने से उसे आयन मंडल मिलता है परावैगनी किर्णों का उपयोग वाय मंडल अपने आक्सीजन तत्तों को संसलेती कर उसे इलोट्रो पोजन में बदल देता है और यही क्रिया सुर्य की परावैगनी किर्णों का दिकांश भाग पृत्वी के वाय मंडल में ही और शोचित होता है पृत्वी की सता पर केवल उसका नगडने भागी पहुच बाता है सामान नवस्था में पृत्वी की सता पर पहुचने वाली परावैगनी किल्णों की मातरा मनुश और जीवों के सहन करनी की छमता होती है अतहा सामाने वस्थाओं में मनुश्यों पर उसका विशेश प्रभाव नहीं पड़ता बलकि उस धूप द्वारा हानिकारक की राणु मट जाते हैं जिससे मनुश्या जीवन को लाव होता है छट जैसी खगोली स्थिती चंदरमा और प्रिथवी के ब्रह मर्तलों की सम्रेखा के दोनों छोरों पर सुरी की परावेगनी किड़ें कुछ चंद्र सता से परावरतित होकर कुछ गोली अपवरतित होती हैं प्रिथवी पर पुना सामाने स्यधिक मात्रा में पहुचाती हैं वाई मंडल के इस तरों से निकलती हुए सुर्यास तेथा सुर्योदे को भी सखन करती हैं और हमारा जोतिश भी कहता है कि यह घटना कार्तिक और चैत्रमास की हमाश्या के छह दिन उपरांत आती है और जोतिश करना के अनुसार यह छटपर्व इसे ही कहा गया है और छटपर्व आध्यात्मेक धार्मेक स्वास्त के लिए हर तरह से अच्छा है वीडियो को लाइक करें जादा जादा शेयर करें और अपने बहमूली सुझाओ कोमेंट बोक्स में अवर्शे दें धन्यवाद नमस्कार